कैमूर जिले के भभुआ विधानसभा में कई जगह EVM में खराबी की वजह से मतदान शुरू नहीं हो पाया है। दो घंटे से ज्यादा गुजर जाने के बावजूद EVM के काम नहीं होने से वोटरों में मायूसी है। वहीं पोलिंग बूथ पर तैनात प्रिजाइडिंग ऑफिसर बीरेंद्र कुमार सिंह ने कहा कि वीवीपैट की खराबी की वजह से मतदान नहीं शुरू हो पाया है। सिंह ने कहा कि डीएम को इसके बारे में जानकारी दे दी गई है।
समस्या आया है, क्यों नहीं अभी तक वोट चालू हुआ है?
वीवीपैट मशीन खराब है।
अच्छा, इसकी सूचना किसी को दिया गया है कि नहीं?
हाँ, डीएम साहब तक दे दिए हैं।
कितना देर हुआ दिए हुए?
लगभग आधा घंटा हो गया।
अभी तक नहीं आया है। कब तक आने का उम्मीद है?
अब तो बोले कि जल्द भेज रहे हैं।
इस बूथ पर आप किस
वहीं मतदान नहीं होने से बुजुर्ग मतदाताओं में गुस्से का आलम है। उन्होंने प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया।
हाँ वह कहाँ आए रहनी? हाँ
वोट देबै।
तो वोट दे दानी?
नहीं।
का है?
का है? काहे का मशीन बंद है हो?
मशीन बंद आइल हो?
हाँ।
तो का करना है पदाधिकारी लोग?
तो काम है तो वोट बंद कराई, बाकी हवा नहीं चली एगो दोनों एक तर, एक तरफा होई। ई कौन बतियाई भो? हम बोलब।
आ यही से आप घर जातनी?
घरे जे समय हमार वोट घर घरे मेहरारू मर्द के आई आ के घर ले निकाली बताई तो यही चोरी होता।
वहीं महिला मतदाताओं में भी मतदान नहीं होने से मायूसी देखी गई।
का करे आए रहनी है जीगा?
का करे?
हाँ
आज बानी वोट दे के वही करनी हाँ।
तो वोट दे दानी?
कहाँ ले दे रहनी?
का है?
और मशीने बिगड़ल बा।
तो का करना है जा?
अब का करिया जा जब मशीने बिगड़ल बा तो का करी?
तो अब ऐसा ही जाता नहीं बिना वोट मर ही घर जाते हैं।
कराओ सर जब वाला के।
आए।
अब का करिया?
प्रशासन को जल्द से जल्द EVM चालू करना चाहिए ताकि वोटरों का उत्साह बरकरार रहे और वोटिंग में वो बढ़ चढ़कर हिस्सा दर्ज कराएं। Punjab Kesari Tv के लिए कैमूर से अजीत गुप्ता की रिपोर्ट।